दोस्तों, ये जो Business है ये एक प्रॉफिट है, एक प्रॉफिटेबल Business है। आज मैं बात करने वाला हूँ फ्लाई ऐश ब्रिक की। तो एक वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करूँगा कि कहाँ से आपको मशीन मिलेगी और क्या-क्या, अ, मतलब प्राइस कितने होने वाला है मशीन का, एरिया कितना है, क्या लाइसेंस चाहिए, बेसिक चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ इस Business के बारे में। आपने फ्लाई ऐश ब्रिक के बारे में काफ़ी सुना होगा क्योंकि इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है, इंक्रीज़ होने वाली है विद इन ईयर्स। क्यों? क्योंकि दो हज़ार पच्चीस, छब्बीस या सत्ताईस के बाद लाल ईंट मोस्टली बैन हो जाएगी कुछ एरियाज़ में, क्योंकि काफ़ी इफेक्ट पड़ रहा है इन्वायरमेंट पे, सॉइल पे, तो ये चीज़ बंद होने वाली है। तो उसकी जगह कौन लेने वाला है? वो लेने वाली है हमारी फ्लाई ऐश ब्रिक। एक अल्टरनेट, बेस्ट अल्टरनेट जिसे हम बोल सकते हैं वो है फ्लाई ऐश ब्रिक। किसकी? लाल ईंट की या क्ले ईंट की हम बोल सकते हैं। तो आज इसका मैं क्लियर Business Idea आपको बताने वाला हूँ और बताऊँगा कि मशीन कहाँ से लो, अच्छी मशीन कौन सी है। सामने आपने इंडेवर कंपनी की भी देखी, वो भी काफ़ी अच्छी मशीन है, मैं आगे उसके रेट्स वगैरह भी बताऊंगा। और एक कंपनी मैं इंट्रोड्यूस करने वाला हूं जो एक्सपोर्ट भी करती है अपनी मशीनें यहाँ इंडिया से फॉरेन में। जो कंपनी अपनी मशीनें फॉरेन बेच सकती है उसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि एक्सपोर्ट का लाइसेंस ईजिली मिलता नहीं है। तो एक अच्छा अल्टरनेट हो सकता है, दोनों मशीनों में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ फ्लाई ऐश ब्रिक है क्या चीज़। देखो, फ्लाई ऐश क्या हो गया, जो बड़े-बड़े थर्मल प्लांट होते हैं उसमें से आ, उसका जो बायो मतलब वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है वो ऐश निकलती है, फ्लाई ऐश निकलती है। और इसका एक धोखाधड़ी की जाती है, की जाती है इसी की जो राख नहीं होती, गन्ना जला के या कुछ मटेरियल जला के जो राख निकलती है तो वो भी बेची जाती है। तो उससे हमेशा सावधान रहना आपको। हमेशा जो थर्मल से निकलने वाली होती है, कोयला जलता है जब, तो उसमें से जो राख निकलती है, फ्लाई ऐश निकलती है, उससे ये ईंट बनती है। तो इसमें मोस्टली फ्लाई ऐश साठ से सत्तर परसेंट फ्लाई ऐश होती है, बाकी सिलिका और फिर सीमेंट और बाकी प्रोडक्ट इसमें होते हैं। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं फ्लाई ऐश Business के मेन इंग्रेडिएंट की, तो वो सिर्फ क्या है, फ्लाई ऐश, जो साठ से सत्तर परसेंट ब्रिक में पड़ता है। और आपको जब भी अपना सेटअप करना है, मशीन का जो सेटअप करना है, आपको हमेशा दो सौ से ढाई सौ किलोमीटर के अंदर ही आपको मटेरियल मिल जाना चाहिए, तो आपका Business जो ईंट है वो सस्ती पड़ेगी आपको। नहीं तो अगर ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा फ्लाई ऐश में ज़्यादा हो गया तो काफ़ी महंगी ईंट हो जाएगी, वो लेना इस समय बेचना काफ़ी टफ हो जाएगा, क्योंकि इस समय टाइम है लाल ब्रिक का, लेकिन ये टाइम उसका जाने वाला है और आने वाला किसका है, फ्लाई ऐश का। तो अभी से आप प्रिपरेशन करते हो तो आप इन फ्यूचर या अभी से लाखों रुपए कमाने वाले हो। तो क्लियर करते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एरिया कितना चाहिए, अगर मैं बात करूँ एरिया की, तो आपको मिनिमम हज़ार स्क्वायर फीट एरिया चाहिए ही चाहिए। मतलब आपको चार से पाँच मरले जगह चाहिए मशीन का सेटअप का ओनली। बाकी ईंट रखने के लिए आपको अलग से कोई हज़ार स्क्वायर फीट उतनी उसके लिए भी जगह चाहिए, क्योंकि जगह काफ़ी ज़्यादा लेती है, इनको थोड़ा रखना पड़ता है सुखाने के लिए भी, तो उसमें जगह आपको ज़्यादा चाहिए चाहिए।
अभी मैं सीधा मशीन पे आपको ले चलता हूँ कि मशीन का थोड़ा मैं बेसिक डिटेल आपको देता हूँ, मशीन के बारे में बताता हूँ कि क्या है, कितनी कैपेसिटी है उसको और कहाँ से आप बाय कर सकते हो। काफ़ी अच्छी मशीन है और इसका रेट के बारे में भी मैं बताने वाला हूँ आपको, और उधर से ही हमें आइडिया लग जाएगा कि हमारा इन्वेस्टमेंट कितना होने वाला है Flyash Brick पे। तो एक बेसिक डिटेल और इसमें मैं शेयर करूंगा थोड़े टाइम बाद इसकी मार्केटिंग की, आपको मार्केटिंग कैसे करनी है, ईजिली मार्केटिंग करके आप अपना Business मतलब दुगना त्रिगुना कर सकते हो। तो जो आपको लेनी है, मतलब जो मशीन अच्छी मैं एक्सपोर्ट क्वालिटी की जो बोल रहा हूँ, इंडेवियर की भी मैं लास्ट में बताता हूँ, पहले चामुंडा की बता देता हूँ। चामुंडा की कंपनी ऐसी है जो हर काफ़ी किस्म की ये बनाती है, लेकिन इनकी जो मशीन है Flyash Brick machine making, वो एक अच्छी क्वालिटी है क्योंकि उसको एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है काफ़ी कंपनी जापान चाइना वगैरह में। तो ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन के बारे में बता रहा हूँ। तो इसका जो प्राइस है वो है हमारा तेरह लाख पचास हज़ार रुपया। फुल्ली ऑटोमेटिक आपको कितने में मिल रही है? तेरह लाख पचास हज़ार रुपया। ये मशीन का खर्चा हो गया। इसमें टोटल मशीन आ गई, कुछ नहीं करना है, सिर्फ मटेरियल डालने के लिए लेबर चाहिए, बाकी अपने आप काम हो जाएगा। देखो इधर लिखा है सत्तर मीट्रिक टन हाइड्रोलिक पावर है इसकी, और इसकी जो हम थोड़ी बेसिक डिटेल में आपको बता देता हूँ। और ये जो मिनिमम ईंटें बनाती है पर डे में, मतलब आठ घंटे में साढ़े सात हज़ार से साढ़े हज़ार हज़ार, और मैक्सिमम आप बना कितनी सकते हो, साढ़े दस हज़ार से साढ़े ग्यारह हज़ार ईंटें आप डेली बना सकते हो। और इसमें यह नहीं है कि सिर्फ आप सिर्फ आप ब्लैक फ्लाई ऐश ही बना सकते हो, इसमें आप ब्लॉक्स भी बना सकते हो, और जो पेपर ब्लॉक होते हैं, जिग जैग हो गए, आई शेप हो गए, काफ़ी ज़्यादा आप बना सकते हो, और उसकी कैपेसिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। मतलब तीन चार चीज़ें एक ही मशीन में आप बना सकते हो। उसकी प्राइस कितना है मशीन का? सिर्फ साढ़े तेरह लाख। और आप इसमें अगर बैंक लोन लेते हो गवर्नमेंट की तरफ से Business स्टार्ट करने के लिए, उसमें भी आपको सब्सिडी मिल जाती है काफ़ी ज़्यादा, तीस से बत्तीस परसेंट सब्सिडी उसमें आपको मिल जाएगी। एक अच्छा Business है, एक अच्छा प्रोसेस है जिसमें आप मतलब ये जो मशीन की अगर मैं बात करूँ तो इसमें सात से आठ पीस मिल जा निकल जाते हैं, मतलब अगर एक बार में ईंट निकलती है। और भी काफ़ी प्रो मतलब इनके चामुंडा के काफ़ी प्रोडक्ट हैं। अगर मैं इंडेवियर की बात करूं, जो हमने पहले आ, देखी, जो मशीन अभी वर्क कर रही थी स्टार्टिंग में, तो उनकी जो बड़ी मशीनें हैं जो काफ़ी बड़ी कैपेसिटी की हैं, वो छियालीस लाख की भी है। हमारे बात करें पचास लाख की भी है, पाँच लाख रुपए की भी है जो सेमी ऑटोमेटिक होगी। काफ़ी मशीनें हैं, दोनों कंपनीज अच्छी हैं। मतलब मैं अगर चामुंडा की भी बात करूं और इंडेवियर की भी, किसी को भी चूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छी ब्रिक्स प्रोवाइड करवाते हैं। मतलब मशीनें क्या, इसकी अच्छी बात क्या है, जो ऑटोमेटिक रहती है वो अच्छी मशीन क्यों कही जाती है, मैं आपको क्लियर करता हूँ क्यों उसको ले ही लेना चाहिए। देखो गवर्नमेंट का कोई भी टेंडर निकलता है ना अगर, तो वो अगर ब्लॉक की बात करूँ, पेपर ब्लॉक की जहाँ Flyash Brick की, तो वो वही प्रेफर करते हैं जो ऑटोमेटिक मशीन से बनी हो। जो सेमी ऑटोमेटिक या मैन्युअली की गई ईंट होती है उसमें वो क्वालिटी, वो स्ट्रेंथ नहीं होती जो होनी चाहिए। तो इसलिए मैं प्रेफर करूँगा कि सब थोड़ा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो जाएगा मशीन के दो रुपये बोलूँ तो, लेकिन वो बेस्ट वही है कि आप फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन लो।
और क्योंकि जो भी टेंडर निकलेगा उसमें आप उसको भर सकते हो, उसकी स्ट्रेंथ भी अच्छी होगी, क्योंकि इसमें जो प्रेशर लगाया जाता है, सामने आप जैसे प्रेशर देख रहे हो, प्रेशर लग रहा है ब्रिक पे, वो प्रॉपर सत्तर जैसे मीट्रिक टन वाली हमने मशीन देखी, हर टाइप की होती है, तो वो उतना प्रेशर लगेगा तो ब्रिक अच्छी बनेगी ही बनेगी। और अभी हम बात करते हैं जैसे फुल इन्वेस्टमेंट की कि सब इन्वेस्टमेंट कितनी होने वाली है। साढ़े तेरह लाख की हम बात करें, फुली ऑटोमेटिक मशीन लेते हो और वो कैपेसिटी कुछ ज़्यादा नहीं है, मतलब दिन में दस हज़ार ईंट बन रही है, काफ़ी ज़्यादा होती है वो। अगर हम वो कैपेसिटी की लेते हैं तो हमारी साढ़े तेरह लाख रुपए की मशीन हो गई। फिर हम बात करते हैं जो जगह होगी, अगर अपनी जगह है अपनी तो ठीक है, अगर जगह का भी हम पैसा पकड़ के चलें तो उसमें भी दस लाख रुपए आपका जगह हो गया, मतलब टोटल तेईस लाख रुपए होगा। फिर हम लेबर का खर्चा पकड़ के चलें, मतलब एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे एक लाख रुपया लेबर का पकड़ के चलते हैं, चौबीस लाख वो हो गया। बिजली का खर्चा लेके चलते हैं एक लाख रुपया, पच्चीस से तीस लाख रुपया आपको इन्वेस्टमेंट लगेगी इस Business को अच्छे से ग्रो करने में, सेटअप करने में। मतलब इन्वेस्टमेंट होगी हमारी पच्चीस से तीस लाख रुपया और जगह होगी हमारी दो हज़ार स्क्वायर फीट। और इसके लिए मटेरियल जो आपको रॉ मटेरियल चाहिए वो आपको फ्लाई ऐश और बेसिक सीमेंट और सिलिका, जिप्सम, ये चीज़ें चाहिए जो आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी मार्केट में। लेकिन आपको फ्लाई ऐश के लिए क्या करना है, अपना प्लांट वहाँ सेटअप करना है जहाँ से 200 से 250 किलोमीटर के एरिया में आपको फ्लाई ऐश ईजिली मिल जाए। दोस्तों ये था Business Idea, इस पर एक वीडियो मैं पहले भी डाल चुका हूँ, उस पर भी देख सकते हो, उसमें मैंने काफ़ी चीज़ें क्लियर की हैं। और इसके रिलेटेड कोई भी क्वेरी रहती है, बाकी जो लिंक रहेंगे चामुंडा का या इंडेवियर का वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप जाके बाय कर सकते हो, इनकी क्वेरी ले सकते हो और एक Business को स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ये आपको लाखों कमा के देगा, एक अच्छा Business आपके लिए हो सकता है। Thank you guys, please subscribe channel. Business ideas basic से बेसिक आपको यहाँ पे मिलेंगे और एक सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको करता हूँ, प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you guys.